बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा लेक्चर नाइन क्लास Maths के लिए है और आज हम एक्सरसाइज 17.3 में क्वेश्चन नंबर 7 और क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 है construct a triangle having base 3.5 centimeter and other two sides equal to 3.4 centimeter and 3.8 centimeter respectively. Transform it into an equal square. आपको गिवन में एक ट्रायंगल के लिए डेटा दिया गया है, तो आप गिवन में लिखिए a triangle ABC in which measure of AB uh, equal to 3.5 centimeter, measure of BC equal to 3.4 centimeter and measure of AC equal to 3.8 centimeter. Required में लिखिए to construct a square equal in area to the given triangle ABC. Question का मतलब ये है कि आपको एक ट्रायंगल पहले कंस्ट्रक्ट करना होगा जिसके लिए डेटा गिवन में दिया गया है, फिर इस ट्रायंगल की एरिया के बराबर एक स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करना होगा। तो इसके लिए डायरेक्ट मेथड तो हमारे पास नहीं है, लेकिन एक इनडायरेक्ट मेथड के ज़रिए हम आ, ये सॉल्व कर सकते हैं। इनडायरेक्ट मेथड ये है कि आपने आ, इस एक्सरसाइज में दो क्वेश्चंस इस तरह किए हैं कि एक ये कि जब आपको ट्रायंगल का डेटा दिया गया हो तो आप इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर रेक्टेंगल बना सकते हैं, और दूसरा क्वेश्चन इस किस्म का था कि आपको
रेक्टेंगल के लिए लेंथ और विड्थ दिया गया हो तो आप इसके एरिया के बराबर एक स्क्वायर बना सकते हैं।
तो हम ये दोनों क्वेश्चंस यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे और इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर स्क्वायर बनाएंगे जो कि एरिया में दोनों बराबर हों। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम पहले एक साइड जिसकी लंबाई हमें दी गई है कि 3.5 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, तो आप 3.5 से लेकर 0 तक रूलर की मदद से एक लाइन खींचें और इसे ए बी से ज़ाहिर करें। अब दूसरे जो साइड्स है आ, ये ड्रा करने के लिए हम कंपास की मदद से ये ड्रा कर सकते हैं।
कंपास को आप सेट करें और अब 3.4 सेंटीमीटर के बराबर कंपास खोलें। 3.4 यानी 4 मिलीमीटर और 3 सेंटीमीटर। चूँकि ये बी सी है तो यहाँ पॉइंट बी पर कंपास का नीडल रख दे और ऊपर एक आर्क इस तरह लगाए। अब ए सी साइड 3.8 सेंटीमीटर है तो 3.8 से लेकर 0 तक आप कंपास खोलें और यह ए पर रख कर ऊपर एक आर्क लगाएं। ये पहले से जो आर्क हमने खींचा है ये ज़रा बढ़ाई, इसके बराबर पहले आप कंपास खोलें और इस तरह ये बढ़ाई ताकि इनका इंटरसेक्शन बिल्कुल क्लियर हो। अब इस इंटरसेक्शन पॉइंट को सी से लेवल करें और ये इंटरसेक्शन पॉइंट बी के साथ में लाए और इसी तरह ए के साथ बी मिलाए। तो ए बी सी ये गिवन डेटा के मुताबिक हमने ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट किया। अब इसके एरिया के बराबर हम रेक्टेंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो उसके लिए हमने तरीक़ा आपको बताया था कि आप इस ए बी बेस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करेंगे। पहला स्टेप हमारा इसमें ये होगा कि हम इसके लिए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करेंगे। यहाँ पर रिक्वायर्ड में तो स्क्वायर बनाना है, लेकिन स्क्वायर बनाने के लिए ज़रूरी है कि पहले हम इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर रेक्टेंगल बनाए और फिर उस रेक्टेंगल की एरिया के बराबर स्क्वायर बनाए। तो पहले हम वो रेक्टेंगल बनाते हैं। तो इसके लिए बी पर रख कर ऊपर एक आर्क और इस तरह नीचे भी एक आर्क लगाए। कंपास की वेट को बरकरार रखिए, न कम करे न ज़्यादा करे, और दूसरे एंड पॉइंट ए पर रखकर ऊपर भी एक आर्क और इसी तरह नीचे भी एक आर्क लगाए। ये दोनों आर्क्स जहां एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, इनकी सीध में हम लाइन खींचते हैं लेकिन नीचे लाइन खींचने की ज़रूरत नहीं, इस ए बी के ऊपर आप लाइन खींचें इस तरह से। तो ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमने ड्रा किया। फिर अगला स्टेप ये था कि इस पॉइंट ए पर हम एक परपेंडिकुलर यानी 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए आप इस पॉइंट ए पर कंपास का नीडल रख कर इस साइड से बाहर की तरफ एक आर्क लगाई। फिर कंपास की विड्थ को बरकरार रखिए, न कम करें न ज़्यादा करें। इस इंटरसेक्शन पर रख कर यह एक आर्क इंटरसेक्ट करें, फिर यह रख कर एक दूसरा आर्क इंटरसेक्ट करें, फिर इस इंटरसेक्शन पर रखकर अब अगर आप कंपास की वेट को बढ़ाते हैं या घटाते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ पर हम कंपास की वेट को थोड़ा सा बढ़ाते हैं ताकि जो आर्क्स मैं यहाँ पर लगाता हूँ तो वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करे। अगर इसके बराबर आप लें तो शायद वो इंटरसेक्शन बाज़ औक़ात नहीं कर सकता, तो यहाँ पर इंटरसेक्शन हो गया। इस तरह भी ठीक है, अगर आप कम या ज़्यादा करें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन दो आर्क्स के लिए। अगर आप इसकी वेट को बढ़ाते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को इस पॉइंट ए के साथ एहतियात के साथ मिलाएं ताकि 90 डिग्री का एंगल बन सके। तो यहाँ पर हमने 90 डिग्री का एंगल बनाया। अब सी से गुज़रता हुआ एक लाइन यहाँ पर खींचना होगा, तो जो कि ए बी का पैरेलल हो। तो ए बी का पैरेलल लाइन ड्रा करने के लिए आप सेट स्क्वायर की मदद से आ, ये ड्रा कर सकते हैं। एक सेट स्क्वायर लीजिए और इसका ये किनारा जिस पर सेंटीमीटर मिलीमीटर वगैरह लिखी हुई है, ये इस लाइन ए बी की सीध में बिल्कुल इसकी सीध में रखें और दूसरा सेट स्क्वायर इसके एक किनारे के साथ इस तरह रखें कि ये बिल्कुल दोनों एक दूसरे से पेवस्त लगे हुए हों। अब इस सेट स्क्वायर को आप ऊपर नीचे अगर ले जाते हैं तो आप ले जा सकते हैं, लेकिन यहाँ तक आप ले जाइए जहाँ पर पॉइंट सी है। पॉइंट सी ऐसी पोजीशन पर रख दे ये सेट स्क्वायर कि अगर हम यह इसकी किनारे के साथ लाइन ड्रा करना चाहें तो वो सी से गुज़रता हो। तो ये ख्याल रखिए कि सी इस सेट स्क्वायर की नीचे न हो और ज़्यादा ऊपर भी न हो। तो हम इसकी सीध में लाइन ड्रा करते हैं इस तरह। अगर आप इस तरह बढ़ाए तो भी बढ़ा सकते हैं। तो ये हमने एक रेक्टेंगल कंस्ट्रक्ट किया जिसका एरिया इस ट्रायंगल एबीसी की एरिया के बराबर होगा। यहाँ पर डी और यहाँ पर ई से लेबल करें। फिर हमने ये परपेंडिकुलर ड्रा किया था तो इसे ए तो यहाँ पर मौजूद है एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट यहाँ पर एफ से लेबल करें और फिर हमने ये परपेंडिकुलर ये पैरेलल लाइन ए बी का हमने ड्रा किया तो इसी भी लेबल करें। यह पॉइंट जी से और यह एक पॉइंट एच से। यहाँ पर जो इंटरसेक्शन हुआ इन दो लाइंस का और इस जी एच लाइन का आपस में इन पॉइंट्स को भी लेबल करें। इसे हम लेबल करते हैं पॉइंट के से और यह पॉइंट एल से, ये पॉइंट हमने एल से लेबल किया। तो ए डी एल के ये आ, हमने एक रेक्टेंगल बनाया जो कि एरिया में इस ट्रायंगल ए बी सी के बराबर होगा। अब इस रेक्टेंगल के एरिया के बराबर स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम एक अलग डायग्राम बनाते। ये एक अशारिया सात सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर मैं रफ लिखता हूँ कि इसकी विड्थ डब्ल्यू 1.7 सेंटीमीटर और इसकी लेंथ को भी मेज़र करें तो ये 2.5 के बराबर है। तो एक लेंथ 2.5 सेंटीमीटर का इसे एम और यहाँ पर एन से लेबल करें। फिर एक सिरे पर 90 डिग्री का एंगल बनाइए, क्योंकि रेक्टेंगल के चारों एंगल्स राइट एंगल्स यानी 90 डिग्रीज के होते हैं। तो इस साइड से बाहर की जानिब एक आर्क इस तरह लगाई, कंपास की वेट को बरकरार रखी, इस इंटरसेक्शन पर रखकर एक आर्क, फिर इस इंटरसेक्शन पर रखकर एक दूसरा आर्क, फिर इस तरह से दो आर्क्स लगाएँ। ये आर्क्स इस आर्क के बहुत करीब होते हैं, तो अगर आप कंपास की वेट को बढ़ाएं तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने नहीं बढ़ाया। एक लाइन एम पी पी से लेवल करें। ये हमने परपेंडिकुलर ड्रा किया और अब इसकी वेट के बराबर कंपास खोल कर यहाँ पर एक आर्क और यहाँ एन पर रखकर ऊपर एक आर्क, फिर इसकी लेंथ के बराबर खोलकर यह इंटरसेक्शन पॉइंट पर रखकर एक आर्क इंटरसेक्ट करें। इस पॉइंट को जहां इंटरसेक्शन आर्क और लाइन इंटरसेक्ट किया है इसी क्यू से, और यह जो दो आर्क्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं इसी पॉइंट आर से लेबल करें। क्यू को आर से मिलाई और आर को एन के साथ मिलाई।
अब इस रेक्टेंगल की एरिया के बराबर यहाँ पर रेक्टेंगल हमने बनाया और इस रेक्टेंगल के बराबर यहाँ पर स्क्वायर बनाएंगे।
तो इसके लिए आप क्यू आर को प्रोड्यूस करें, मतलब ये आगे बढ़ाएं इस तरह से, और यहाँ पर किसी पॉइंट से लेबल करें। मैंने एस से लेबल किया। अब कंपास को आर एन के बराबर खोलें।
और यह आर पर रख कर यह एक आर्क इंटरसेक्ट करें। जितना इसकी विड्थ है इसकी विड्थ के बराबर कंपास खोलें और आर पर रख कर यह इस लाइन से इंटरसेक्शन पॉइंट मालूम करें। आ, इस पॉइंट को भी लेबल करें। यहाँ पर मैं टी से लेबल करता हूँ। अब इस क्यू टी ये जो सेगमेंट है इसका मिड पॉइंट मालूम करना होगा। मिड पॉइंट मालूम करने के लिए आप उस लाइन सेगमेंट के एक सिरे पर कंपास का नीडल रख दें और दोनों साइड्स पर आर्क्स लगाएं। फिर इस दूसरे एंड पॉइंट पर रख कर ऊपर भी आर्क और नीचे भी आर्क। ये पहला वाला आर्क ज़रा बढ़ाते हैं ताकि ये क्लियरली एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सके। इनकी सीध में रूलर रख कर यहाँ पर सिर्फ मिड पॉइंट लगाएं और इसे भी किसी पॉइंट से लेबल करें। मैंने यहाँ पर यू से लेबल किया। अब इस पॉइंट यू को एज अ सेंटर लेते हैं, कंपास का नीडल इस पर रखकर और क्यू तक या टी तक कंपास खोलकर एक सेमी सर्कल इस तरह लगाई। अब ये एन यू ये साइड प्रोड्यूस करे, मतलब आगे बढ़ाए यहाँ तक कि ये सेमी सर्कल के साथ मिले। जहाँ पर ये सर, सेमी सर्कल के साथ मिलते हैं इसे पॉइंट वी से लेबल करें। ये यू वी, ये सेगमेंट यू से लेकर वी तक, ये उस स्क्वायर का एक साइड होगा। तो मज़ीद साइड्स भी हम ड्रा करते हैं ताकि स्क्वायर मुकम्मल हो। इस यू वी के बराबर कंपास खोलें, यू पर रखकर यहाँ पर एक आर्क लगाएं, फिर इस पॉइंट पर रखकर ऊपर एक आर्क और फिर इस पॉइंट वी पर रखकर एक आर्क, जो कि पहले से आर्क जो हमने ड्रा किया था आ, उस आर्क को इंटरसेक्ट कर सके।
ये पॉइंट इस इंटरसेक्शन के साथ और इसी तरह ये इंटरसेक्शन पॉइंट इस वी के साथ भी मिलाएं। यहाँ पर जो पॉइंट हमने आ, लिया था, आ, जो कि हमने आ, इस यू वी के बराबर कंपास खोल कर एक आर्क लगाया था, आ, इसे भी लेबल करें। यहाँ पर मैंने डब्ल्यू से और इस पॉइंट को एक्स से लेबल करें। तो इस तरह से इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर हमने रेक्टेंगल बनाया और इस रेक्टेंगल के एरिया के बराबर स्क्वायर बनाया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ट्रायंगल और ये स्क्वायर ये दोनों एरिया में बराबर होंगे। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखने के लिए आ, आप लिखे कि construct triangle ABC according to the given data. Uh, first we construct a rectangle equal in area to the triangle ABC. For this, uh, draw the perpendicular, uh, bisector of AB, which is DE. Uh, draw AF parallel to DE. Through C, draw GH parallel to AB. ADCK uh, is the uh, rectangle equal in area to the given triangle. Now to construct a square equal in area uh, to the rectangle ADLK. इस रेक्टेंगल के बराबर अब आ, हम यहाँ पर स्क्वायर बनाएंगे। आ, तो पहले हम इस रेक्टेंगल का हवाला देंगे कि construct rectangle M N R Q equal to rectangle A D L K. ये यहाँ पर आ, लिखना होगा एक step. Produce Q R, cut off R T equal to R N, यानी आर एन के बराबर हमने आर टी कट ऑफ किया था, आ, काटा था, तो ये स्टेप आप लिखेंगे। Find the mid point of Q T which is U. Taking U as center and QU as radius, draw a semicircle. Produce NR, Uh, to meet the semicircle at point V. Taking RV as one side of the, uh, square, complete the square RNXV, which is the required square equal in area, uh, to the given triangle ABC. Uh, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की जानिब। क्वेश्चन नंबर 8 है construct a triangle having base 5 centimeter and other sides equal to 5 centimeter and 6 centimeter. Also construct a square equal in area to the given triangle. आपको एक ट्रायंगल के लिए डेटा दिया गया है, यानी साइड्स की लंबाई दी गई है, इससे एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना होगा और फिर उस ट्रायंगल की एरिया के बराबर स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करना होगा। तो इसके लिए भी हम यही तरीक़ा जो कि क्वेश्चन नंबर 7 में हमने इस्तेमाल किया, यही तरीक़ा हम इस्तेमाल करेंगे कि आ, पहले हम ट्रायंगल के एरिया के बराबर रेक्टेंगल बनाएंगे और फिर रेक्टेंगल के एरिया के बराबर स्क्वायर बनाएंगे। तो इनडायरेक्ट मेथड है, यानी ये दरअसल दो क्वेश्चंस जो पहले हमने इस एक्सरसाइज में सॉल्व किया था आ, उनके को इस्तेमाल करते हुए हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले आप इसका बेस ए बी जो कि 5 सेंटीमीटर है, 5 सेंटीमीटर एक साइड लें और इसे ए बी से लेबल करें। आ, फिर इसके एक सिरे पर कंपास का नीडल रख दें और ये 5 सेंटीमीटर के बराबर खोल दें, क्योंकि दूसरा जो साइड है वो भी 5 सेंटीमीटर का है। तो पहले कंपास के वेट को सेट करें यानी 5 सेंटीमीटर, और चूँकि ये बी सी है तो आप बी पर रख कर आर्क लगाएंगे। आ, अब ए सी जो है ये 6 सेंटीमीटर है तो कंपास 6 सेंटीमीटर के बराबर खोलें और पॉइंट ए पर रख कर एक आर्क इंटरसेक्ट करें। ये पॉइंट सी होगा। ये पॉइंट सी ए और बी दोनों के साथ मिलाएं, पॉइंट सी बी के साथ और इसी तरह ए के साथ भी मिलाएं। तो ये A B C triangle given data के मुताबिक हमने कंस्ट्रक्ट किया। अब इसके एरिया के बराबर पहले हम रेक्टेंगल बनाएंगे। तो रेक्टेंगल बनाने के लिए तरीक़ेकार ये है कि इस पॉइंट बी पर रखकर इसके हाफ से कुछ ज़्यादा कंपास खोलें। अगर आप ज़्यादा भी खोलते हैं तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इसके हाफ से अगर आप कम खोलते हैं तो फिर ये आर्क्स जब हम ड्रा करते हैं तो आपस में इंटरसेक्शन नहीं करते। इसलिए हम बार बार ये कहते हैं कि इसके हाफ से ज़्यादा कंपास खोलें। तो मैं इससे भी ज़्यादा खोलता हूँ ताकि जो आर्क्स हम ड्रा करते हैं वो इस ट्रायंगल के बाहर हो। ए पर रखकर ऊपर और नीचे दोनों साइड्स पर आर्क्स लगाई और फिर इसको इन आर्क्स के इंटरसेक्शन पॉइंट्स की सीध में यहाँ पर बी ए बी से ऊपर की जानिब हम एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करेंगे। अब इस आ, इनके एंड पॉइंट्स को लेबल करें, ये डी से और इस पॉइंट को ई से। तो डी ई हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा किया। आ, अब इस डी की डी ई सेगमेंट का पैरेलल यह ए से गुजरता हुआ खींचना होगा। तो इसका पैरेलल ड्रा करने का तरीका ये होगा कि इस पॉइंट ए पर हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो कंपास जितना भी खोले एक आर्क इस तरह लगाई, फिर इस इंटरसेक्शन पॉइंट पर रख कर एक आर्क, फिर इस इंटरसेक्शन पॉइंट पर रख कर एक आर्क लगाएंगे, लेकिन ख्याल रखें कि कंपास की विड्थ को न कम करें न ज़्यादा करें। फिर इन दो इंटरसेक्शन पॉइंट्स को इस्तेमाल करते हुए अब अगर आप इसकी विड्थ को बढ़ाई तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसकी सीध में हम एक लाइन ड्रा करेंगे तो ये 90 डिग्री का एंगल होगा पॉइंट ए पर। आ, इन्हें भी लेबल करें यहाँ एक पॉइंट से, यहाँ पर हमने ई तक लिखा तो यहाँ एफ से ये पॉइंट लेबल करें। तो ए एफ हमने एक परपेंडिकुलर ड्रा किया जो कि पॉइंट ए से गुजरता है। अब इस पॉइंट सी से गुजरता हुआ एक लाइन इस ए बी के पैरेलल ड्रा करना होगा। तो इसके लिए हम सेट स्क्वायर का इस्तेमाल करेंगे। सेट स्क्वायर की मदद से सेट स्क्वायर का एक किनारा जिस पर मिलीमीटर सेंटीमीटर लगे हुए हैं, आप यही किनारा इस्तेमाल करें, या ये किनारा या ये जिस पर सेंटीमीटर्स लगे हैं। ये जो खाली किनारा है ये इस्तेमाल न करें इनकी सीध में। तो इसके साथ दूसरा सेट स्क्वायर या यहाँ पर आप पैमाना भी रख सकते हैं। ये पैमाना इसके साथ बिल्कुल मुंसलिक करें और ये दोनों मजबूती से तामे रखें और इस सेट स्क्वायर को आप आगे बढ़ाएं यहाँ तक कि ये पॉइंट सी तक इसका किनारा पहुँच जाए। तो किनारा इस ऐसी पोजीशन पर होना चाहिए कि अगर हम इसके साथ लाइन खींचें तो वो सी से गुजरे। तो यहाँ पर मैंने कंपास, आ, जो सेट स्क्वायर है वो सेट किया और अब पैमाना आप हटा सकते हैं और इसके सीध में एक लाइन ड्रॉ करें। यहाँ पर मैं इसको एक पॉइंट जी से लेबल करता हूँ, यह ये एच से, और यह जो इंटरसेक्शन हुआ इसी पॉइंट के से लेबल करूँगा। तो इस तरह हमने एक रेक्टेंगल ए डी के जी, ये रेक्टेंगल हमने कंस्ट्रक्ट किया। अब इस रेक्टेंगल के बराबर यहाँ पर हम रेक्टेंगल बनाएंगे। पहले एक लाइन ड्रॉ करें। आ, इससे पहले जो क्वेश्चन, आ, हमने सॉल्व किया, आ, उससे मामूली मुख्तलिफ तरीके से ये सॉल्व करते हैं। तो इस तरह भी आप कर सकते हैं। आपको सिर्फ आपको बताने के लिए यहाँ पर ये पॉइंट एल से लेबल करें एक सिरे को, और दूसरा सिरा यहाँ पर हम इस डी के की लंबाई के बराबर कंपास खोलते हैं। इसके बराबर हमने कंपास खोला, एल पर रखकर इस लाइन से हमने इसके बराबर सेगमेंट इंटरसेक्ट किया। तो इसे एम से लेबल करें।
अब पॉइंट एल पर 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं।
तो 90 डिग्री का एंगल या राइट एंगल बनाने का तरीक़ा हमने बार-बार बताया है। एल पर रखकर एक आर्क, यह इंटरसेक्शन पर रखकर एक आर्क, फिर इस इंटरसेक्शन पर रखकर एक दूसरा आर्क, फिर यहाँ ऊपर भी आर्क और इस इंटरसेक्शन को इस्तेमाल करते हुए एक आर्क। जहाँ ये आर्क्स मिलते हैं, इंटरसेक्शन करते हैं, ये पॉइंट एल के साथ मिलाएं। अब इससे इसके विड्थ के बराबर यानी ए डी के बराबर काट देते हैं। ए से लेकर डी तक कंपास खोलें और एल पर रखकर ऊपर यह एक आर्क इंटरसेक्ट करें। इस पॉइंट को एन से लेबल करें और इसी ए डी के बराबर खोलकर एम पर रखकर ऊपर आर्क लगाएं और इस एल एम के बराबर खोलकर इस पॉइंट एन पर रखकर आर्क इंटरसेक्ट करें ताकि दूसरी साइड की लंबाई इस सिमत में मालूम हो सके। तो इस point intersection, point of intersection इसी पी से हम लेबल करते हैं। पॉइंट पी को आप एम के साथ भी मिलाएं और इसे एन के साथ भी मिलाएं। तो ये रेक्टेंगल, इस रेक्टेंगल के बराबर हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किया। आ, अब इसके बराबर आ, हम स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो इसके लिए आप ये एन पी लाइन ये आगे की तरफ बढ़ाएं और जितना ये पी एम या एम पी की लंबाई है इसके बराबर कंपास खोल कर पी पर इसका नीडल रखकर इससे एक आर्क इंटरसेक्ट करें। यह इसे किसी पॉइंट यह पर मैं क्यू से लेबल करता हूँ तो एन क्यू ये सेगमेंट जो है इसका मिड पॉइंट मालूम करना होगा। मिड पॉइंट मालूम करने के लिए क्यू पर रखकर इस एन क्यू के हाफ से ज़्यादा कंपास खोल कर ऊपर नीचे आर्क्स लगाएं, फिर दूसरे एंड पॉइंट एन पर रखकर ऊपर और नीचे आर्क्स लगाएं। जहाँ ये आर्क्स इंटरसेक्शन करते हैं इन इंटरसेक्शन की सीध में रूलर रख दें और यहाँ पर सिर्फ पॉइंट आप लगाएं और इसे लेबल करें इसे हम आर से लेबल करते हैं। इस पॉइंट आर को एज अ सेंटर इस्तेमाल करते हुए इस पर कंपास का नीडल रख दें। एन तक या क्यू तक आप कंपास खोलें और इस तरह का एक सेमी सर्कल ड्रॉ करें। अब ये एम पी प्रोड्यूस करें, इनकी सीध में रूलर रख कर ये प्रोड्यूस करें और सेमी सर तक, सर्कल तक ले जाएं। जहां ये सेमी सर्कल के साथ मिलता है, इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को यह किसी पॉइंट से लेबल करें। यहाँ पर मैंने एस से ये लेबल किया, तो ये पी एस ये उस स्क्वायर का एक साइड होगा। मज़ीद जो साइड्स हैं वो भी हम ड्रा करेंगे। तो इसके लिए पी पर रख कर एस तक कंपास खोलें और इस साइड पर एक आर्क इंटरसेक्ट करें। इस पॉइंट को मैं यहाँ पर टी से लेबल करता हूँ। टी पर रख कर कंपास की वेट को उसी तरह रखें जिस तरह की यहाँ पर हमने पहले मेजर किया और ये आर्क लगाया। तो टी पर रख कर ऊपर एक आर्क और एस पर रख कर एक आर्क। इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को यू से लेबल करें। ये टी और यू ये भी आपस में मिलाएं और इस पॉइंट को इस पॉइंट एस के साथ भी मिलाएं। तो ये पी टी यू एस ये जो स्क्वायर बन गया, ये एरिया में इस रेक्टेंगल के बराबर है और ये रेक्टेंगल इस ट्रायंगल के बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी के ज़रिए कि इस स्क्वायर का एरिया इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर होगा। स्टेप्स जो कि इससे पहले क्वेश्चन में मैंने बताई, उसी तरह आप इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लें। ये practical Geometry का आखिरी एक्सरसाइज और आखिरी क्वेश्चन था, ये मुकम्मल हो गया। आ, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल Pushto Tutor सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस भी ऑन करें ताकि जो भी नई वीडियोस हम अपलोड करते हैं तो इसके लिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। खुदा हाफिज़।